नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर केके अगरवाल, प्रेजिडेंट हाट के अपनेशन अफ इंडिया एंड सिमा वास नेशनल पेजिडेंट इंडियन मेडिकल असोसियेशन एंड एडिटर मेटाउस कितना समय लगेगा मेरे को कॉरोना ड्वलप होने में अगर मैं एक पॉजिटिव पेशन को मिलता हूँ कन्फ्यूजन है लोगों के मन में आईए इस कन्फ्यूजन को दूर करने की पेशिशाद में अगर किसी एक पेशन को टीबी है फेफडों का टीबी है उसका स्कूटम में एएफ भी पॉजिटिव है और वो मेरे साथ में प्लेन में जर्नी कर रहा है और चार घंटे के बाद में हमारा प्लेन लेंड कर जाता है मेरे को TV होने के chances बहुत कम हैं अगर वो मेरे साथ में भी बैठा हुआ है तो क्योंकि TV का exposure time मेरे को कम से कम 8 गंटे का चाहिए यानि कि अगर मैं पूरे इंडिया में कहीं भी travel कर रहा हूं और उस plane में TV का मरीज है जिसमें मास नहीं पहन रखा तो भी मेरे को TV का खत्रा नहीं है इसे बोलते हैं हम contact time contact time कोरोना की अंदर में 30 मिनट का है कुछ लोग 10 मिनट का भी बोलते हैं लेकिन अगर हमारा जो सिमाओ guidelines है Confederation of Medical Association of Asia and Oshinia हमारी guidelines में यह 30 मिनट का है यानि कि अगर आप किसी धीर में जाते हो और किसी से भी 2-3-4 मिनट से ज़्यादा नहीं मिलते हो और उसमें अगर कोई करोना का patient positive है तो आपको होने का chance नहीं है अगर आपको करोना पॉजिटिव है और आप एक सौ लोगों की धीर में जाते हो और किसी से भी दो मिनट से ज़्यादा नहीं मिलते तो हो सकता है किसी को भी वो इंफेक्शन ना हो अनलेस आपने सर्फेस पे रख दिया और लोकुस सर्फेस को टच करें हम सिरफ ड्रॉपलेट टुड्रॉपलेट यानि के वी आपकिंग अबॉट ड्रॉपलेट इंफेक्शन विच इस हुमन टो हुमन ट्रांस्पिशन की बात करते हैं तो जो कंटेक्ट टाइम है वो तीस मिनट का है यानि के अगर मैं एक डॉक्टर हूं मैंने आज सौ पेशन देखे या मैंने आज दस पेशन देखे उसमें से एक पेशन परोना का पेशन था मुझे नहीं पता कौन था और म मेरे को प्रैक्टिकली इंफेक्शन होने का खत्रा नहीं है प्रवाइडिड मैं अपनी नॉर्मल प्रिकॉशन ले रहा हूं है स्टिशन को अपना कंसलिंग टाइम आद्द गंगे से कम कर देना चाहिए निल डॉक्टर सर्जिकल टाइब अगर आप देटिन न 10 to 2 अधा गंटे से कम का समय राहिए तो फिर की बाधा गंटे से ख typing आरह आम तो आब पासिबल नहीं होगा कि आदा घंटे का होगा इसलिए पिक्चर हॉल में हमेशा आपका रिस्क रहेगा अगर मॉल पे घुमने जाएंगे तो रिस्क रहेगा आपने कुछ खरीदना है गए खरीदा वापिस आगए तो आपको रिस्क नहीं है याद रखिए जो कंटेक्ट टा के बाद में अगर आपको कंटेक्ट टाइम वहां पे विजिटिंग लाइंग लाइस दन 30 मिनट्स है और आपने हैंड वाश की पूरी फैसलिटी की हुई है पूरी प्रिकॉशन लिए है तो आपको इंपेक्शन नहीं होगा अब ट्रेन के अंदर में डेफिनिटली आपका इंपेक्शन रेफ जादा होगा विकास ट्रेन आदा गंटे में तो नहीं पहुचाएगी उस सिच्वेशन में आपको 6 फिट का सोशल डिस्टेंसिंग करना बहुत जरूरी है और साथ में आपको गलफ्स पहन के रहना है और हैंड वाशन करना है अगर ट्रेन के अंदर में आप बातरूम में जा रहे हो तो खरचीच को क्लीन करो फिर बातरूम का इस्तमाल करो तो उसमें आपका खत्रा मिनीमाईस हो जाएगा जीरो नहीं होगा